नमस्कार आप देख रहे हैं मोवैल निज़ 24 और मैं हो नी रजकुमार वक्त हो गया है सुबह के ताजा तरीन खबरों का और इस बुलेटिन में हम आपके लिए लेकर आए हैं जो वैडन का सपतगरन समारो आज आज होगी किसान और सरकार के बीच दसमे दौर की बातचीत आज फिर खुलेंगे बिहार में स्कूल हिमाचल परदेश में 22 बर्स ये युबतिया बनी परधान इसके अलावा और भी कई काम की खबरें हम आपके लिए लेकर आए हैं आज अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्टपती जो वैडन का होगा सपतगरन समारो सुरक्षा समेत कई बदलाव के साथ होगा सत्ता का हस्ता अंतरन कारकरम आज किसानों और सरकार के बीच दसमे दौर की बात्चित होगी हलांकि इसका आज भी हल निकल जाएं इसी संभावनाय नजर नहीं आ रही है बीजेपी अध्धक्ष जेपी नडड़ा को राष्टी अध्धक्ष बने आज एक साल पूरा होने जा रहा है जहां इस मौके पर नड़ा के कई चाहने वाले ने विसेश कारकरम का आयोजन किया है इंडिगो पैंट्स 2021 का दूसरा IPO आज खुलने जा रहा है इससे पहले इंडियन रेलवे फैनेंस कार पोरेशन का IPO 18 जनवरी को खुला था जो आज बन्द हो रहा है इंडिगो पैंट्स का IPO 22 जनवरी को बन्द होगा आज नौर्थ इस्ट के मनिपूर मिगाले और तिरपुरा राज का अस्थापना दिवस है इस मौके पर राज्य सरकार की और से कई कारकरम का आयोजन किया गया है आज बिहार के छठी से आठ्मी कलास के स्कूल खुलने जा रहे हैं मही फर्वरी के पहले सब्ताह में पहली से पांचवी तक का कलास खोले जाने की संभावना है अब संसद के केंटीन में नहीं मिलेगा सवसीटी वाला खाना लोगसभाद धक्ष ओम बिरला ने लिया बड़ा फैसला उत्तर भारत में अगले तीन दिनों तक बढ़ेगी सीतलहर IMD का एलर्ड राजधानी दिल्ली में पारा तीन डिग्री के नीचे जा सकता है चेक बॉंस मामले में सिग्रक ट्रायल पर सुप्रिम कोट ने मंगलवार को विभिन कोटों और राजसरकारत था कैन सासित परदेशों को चार हपते में अपना जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है इंडियन पोस्ट ओफिस ने डाक सेवक के कुल 4299 पोस्ट पर नियुक्तिया निकाली है इक्षुक उमिद्वार ओफिस्यल वेबसाइट www.appost.in पर जाकर 21 जनवरी 2021 तक आउनलाइन आवेदन कर सकते हैं मद परदेश के मुखमंत्री सिवराज सिंग चोहान ने केंदरी रक्षामंत्री राजना सिंग से की मुलाकात भिंड में सैनिक स्कूल खोलने की प्रगती पर हुई चर्चा हर्याना के पानिपत नगर निगम चुनाव में दुश्यंत वहट सीनियर डिप्टी मेयर और रविंदर बने डिप्टी मेयर 22 जनवरी को होगी उत्राखन मंत्री मंदल की बैठक कुम्भ सहित कई एहम फैसलों पर लग सकती है मोहर जारखन में पंचाय चुनाव नहीं कराने पर मामला पहुचा है कोट जल्द चुनाव की मांग को लेकर डायर की गई जनहितियाची का असम के उद्योग पतियों से मिले 36 गर के मुखमंत्री भुपेस बगेल 36 गर में निवेश के लिए दिया न्योता राज्थान में नई स्वास्थ बिमा योजना लागू करेगी गहलो सरकार पांच लाख तक का होगा स्वास्थ बिमा कवर महराश के ग्राम पंचाय चुनाव में सत्ता दहारी गटवंधन महाविकास अगहारी वविपक्षी दल भाजपा दोनों ही अपनी अपनी जीत का कर रहे हैं दावा जबकि ये चुनाव किसी पाटी के चुनाव चिन पर लरे ही नहीं जाते हैं अगामी बंगाल विधानसभा चुनाव को लेकर सी वोटर का सर्वे भाजपा को मिलेगी एतिहासिक बरहत लेकिन सरकार बनाएगी ममता ही उरिशा के भुवनेंसर से सांसद अप्राजिता सरंगी ने सुरू की अनपुर्ना योजना प्रती दिन 752 लोगों को मिलेगा मुप्त में भोजन गुजरात में निकाय चुनाव से पहले कॉंग्रेस का हल्ला बोल किसान आंदोलन के समर्थन में निकाली ट्रेक्टर रेली कस्मीर में बिखर्ता दिख रहा है गुपकार गठवंधन पीपल्स कॉंफरेंस के सज्जाद लॉन ने P.A.G.D. से खुद को किया लग हिमाचल परदेश में 22 वर्स की युगतिया बनी परधान बिलासपुर जिला की साई खारसी पंचायत की जागरिती और सिमला के रोहरू छेत्र की लोवर कोर्टी पंचायत की अवंतिका चोहान ने परधान पद पर जीत हासिल की UP के महवासे परवीन कुमार की रिपोर्ट अयोध्या में राम मंदिर निर्मान निधी संग्रह के लिए जिले के पनवारी कस्वे में सैक्रों राम भक्तों ने निकाली सोभा यात्रा MP के छतरपुर लवकुसनगर से हैमत स्रिवास की रिपोर्ट श्री राम जन्भुमी निर्मान निधी महावियान की हुई बैठक बैठक में मुख्य वक्ता के रूप में पधारे राष्टिय स्वेमसे वक्संग के सहजिला कार्मा केजी सुखला UP के रामपूर से सानु खान की रिपोर्ट रामपूर के मिलक तहसील में निर्क्षन के दोरान कोई भी करमचारी नहीं मिला जिसके साथ ही मंडी परिसर और सोचाले में गंदगी का भी था आलम अस्पताल में निर्क्षन के दोरान कोई डॉक्टर भी नहीं था मौजूद इन सभी को देखते हुए विधायक राजवाला से किया गया सवाल तो उन्होंने कहा कि निर्क्षन के दोरान जो भी कम्या पाई गई है और जो भी करमचारी अनुपस्थित मिला है उनके खिलाफ सक्स से सक्स कारवाई की जाएगी यूपी के रामपूर से सानु खान की रिपोर्ट सप्पा सांसद आजम खान के लिए एक और बड़ा जटका राजस्वा अभिलेखा से काटा गया मौलाना महमद अली जोहर उन्वर्सिटी का नाम और सरकार के खाते में दर्ज हुई जोहर ट्रस्ट की 172 एकर जमीन दहेज की मांग पूरी ना होने पर विवाहिता को दीफासी परीजनों को सुचित किये विना दफनाय गया पिता की तहरीर पर पुलिस ने रिपोर्ट लिखकर मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में कबर खोद कर पोश्ट माटम के लिए भेजा यूपी के सुल्तानपुर से दिलिप कुमार की रिपोर्ट पूजा कांड में धंब और खाना अध्यक्ष ने की जम कर्मन मानी अब कोट ने लिया संग्यान दर्ज करना होगा मुकदमा आपको बतातें कि थाना अध्यक्ष द्वारा बारदात के कई महने बाद भी आरोपियों को दिया जा रहा था संडक्षन यूपी के बर्खेरा पीली भीट से अवध सक्सेना की रिपोर्ट पीली भीट के गांधी प्रेक्षाग्रेह पर जिलाधिकारी पीली भीट पुलकित खरे एवं पुलिस अधिक्षक जैप्रकास द्वारा सरक्षुरक्षा माह का सुभारम किया गया तथा जन्ता को सरक्ष रक्षा के संबन्ध में यातायात नियमों का पालन करने हेतु जागरुप किया गया यूपी के सुस्तानपुर से दिलिप कुमार की रिपोर्ट विद्दुत विभाग ने बकाया बिल भुगतान हेतु पारा चौराहे पर लगाया कैम्प विने रावत जेई की उपश्थिती में उपभुगताओं ने जमा कराये बकाया बिल तो ये थी सुबह के कुछ ताजातरीन ख़बरें और ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लिजे नोटिफिकेशन बेल के अल आप्शन को जड़ू दवाईए वीडियो को लाइक कीजे और ज्यादा ज्यादा सेर कीजे ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सके अपडेट